हाय गाइस, तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो आपका रिसेंटली जो बजट आया है, जो टैक्सेशन सिस्टम आया है। तो देखिए एक कैसा व्यवस्था किया गया है। कोई भी इकोनॉमी तब ग्रो करती है जब उसके लोगों के हाथ में पैसा होता है। ध्यान से सुनिएगा, कोई भी इकोनॉमी तब ग्रो करती है जब उसके लोगों के हाथ में पैसा होता है। पैसा होता है तो लोग प्रोडक्ट खरीदते हैं, और जब प्रोडक्ट खरीदते हैं तो कंपनियां प्रोडक्शन करती हैं, और इससे क्या होता है कि रोज़गार बढ़ता है। कंपनियां नए नए लोगों को हायर करती हैं क्योंकि उनको नया नया प्रोडक्ट बनाना रहता है। तो ये एक साइकिल में चल रहा है। लेकिन अगर मान लो कि आप पब्लिक के हाथ से पैसा जब खींचना शुरू करते हो, इकोनॉमिक बात है, मतलब कि आप अगर पढ़े होंगे नहीं पढ़े होंगे तो भी लेमैन भी समझ सकता है। अगर आप पब्लिक के हाथ से टैक्सेशन बढ़ा करके या गवर्नमेंट क्या करती है, एक रेपो रेट आरबीआई बढ़ा देती है, तो इससे क्या होता है कि लोग पब्लिक मतलब समाज में पैसा क्या किया जाता है, खींचा जाता है। जब समाज से पैसा खींचोगे तो पब्लिक के पास पैसा नहीं होगा तो वो ज़्यादा स्पेंड नहीं करेगा, ज़्यादा खर्चा नहीं करेगा, तो अल्टीमेटली आपके प्रोडक्शन घट जाएगा। प्रोडक्शन घट जाएगा तो जॉब कट शुरू हो जाएगी, कंपनियां जॉब कट शुरू कर दे क्योंकि माल बिक नहीं रहा है तो प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस कब कैसे करेगी वो। ये साइकिल चलता है। सरकार क्या करी है अभी इस बजट में, अब अब ये देखना कितना बड़ा वाला मतलब कि क्या कहा जाए, मतलब समझ में नहीं आ रहा है ये। सरकार क्या कर रही है कि मिडिल क्लास पे टैक्स बढ़ा रही है, चाहे जीएसटी के थ्रू हो चाहे इनकम टैक्स के थ्रू हो, मिडिल क्लास पे या मतलब कि जैसे ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट जैसे एलटीसीजी और जैसे आपको एसटीसीजी था, ये बढ़ा रही है सरकार। मतलब शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में सरकार टैक्स को बढ़ा रही है, ओके। और दूसरी चीज़ यहाँ पे ये है कि जो शॉर्ट टर्म में टैक्स बढ़ा रही है, लॉन्ग टर्म में तो पब्लिक के पास अल्टीमेटली पैसा खींच के ले जा रही है, और वो पैसा सरकार किसको दे रही है, वो पैसा सरकार कॉरपोरेट को दे रही है। कैसे? तीस परसेंट जो उनके पास में कॉरपोरेट टैक्स था उन्होंने उसको बाईस परसेंट कर दिया, अभी शायद पच्चीस परसेंट पे है, और इसको पंद्रह परसेंट पे ले आने की तैयारी है। सुनना दोस्तों, इसको पंद्रह परसेंट पे ले आने की तैयारी है। और एक आदमी अपनी मेहनत की कमीनी से इनकम टैक्स भरने के बाद कहीं प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर देता है तो उस पर तुम टैक्स बढ़ा रहे हो। सोचना, जो शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर रहा है, जो पाँच परसेंट था उसको तुम साढ़े बारह परसेंट पे लेके चलेगा, जो कि मेहनत की कमाई आफ्टर टैक्स, मतलब हमने टैक्स भर दिया उसके बाद हमने शेयर परचेज किया है, उस पर भी तुम टैक्स ऑन टैक्स लगा रहे हो। और जो कॉरपोरेट, जो बड़े घराने लोग, जो अमीर लोग हैं जिन पे से टैक्स लेना चाहिए, उनको छूट दे रहे हो। और वो क्या कर रहे हैं, वो शेयर को मैनिपुलेट कर रहे हैं, वो और ज़्यादा मैनिपुलेट करके अपने पैसे को दोगुना, चार गुना, दस गुना, बीस गुना कर रहे हैं। मतलब क्या है, यहाँ पे जो शेयरिंग ऑफ रिसोर्सेस है उसको एकुमुलेशन की तरफ ले जा रहे हो। मतलब कुछ आदमी के हाथ में पूरा का पूरा पैसा दे रहे हो और गरीब और जितने मिडिल क्लास है उसके हाथ से पूरा पैसा तुम टान रहे हो।
तो ये कोई तरीका नहीं है, गवर्नमेंट का ये कोई तरीका नहीं है और इसको किसी भी तरीके से ये स्वीकार नहीं है, इसको वे ऑफ करना ही पड़ेगा सरकार को। अगर ये वे ऑफ नहीं करती है तो पाँच साल के बाद में या दस साल के बाद इसका इम्पैक्ट जो होता है, जिसको हम लोग कैस्केडिंग इफेक्ट बोलते हैं, कि एक के ऊपर उसके पीछे उसका परिणाम आपको भुगतने को मिलेगा। और वो भुगतने को मिलेगा ये कि आपकी इकोनॉमी ऑटोमेटिकली रिसेशन में चली जाएगी, ठीक है। जो इकोनॉमी बढ़िया फूलता फलता था वो ऑटोमेटिकली रिसेशन में चली गई। जैसे आपने नोटबंदी किया, बहुत अच्छा फैसला था, लेकिन उसकी प्रॉपर प्लानिंग नहीं हुई, उसका एक रिजल्ट डिजिटाइजेशन आया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ वो नहीं हुई। और जब वो प्रॉपर प्लानिंग के साथ नहीं हुई तो उसका रिजल्ट देखना, जितने बड़े लोग थे, कारपोरेट लोग थे, उन्होंने ब्लैक मनी को वाइट मनी कर लिया आपके इस माध्यम से, सोच लीजिए आप। तो आप जो चीज़ें ले आ रहे हो उसका प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। आज कोई भी आदमी जो आज इस टैक्सेशन सिस्टम से खुश नहीं है, आप जीएसटी में भी अठारह परसेंट बाईस परसेंट टैक्स लगा रहे हो, ठीक है, और जो है सो एक गरीब आदमी भी टैक्स दे रहा है, अमीर आदमी भी टैक्स दे रहा है, लेकिन अमीर पे कम टैक्स लग रहा है, गरीब पे ज़्यादा टैक्स लग रहा है, क्योंकि एक मिडिल क्लास जो है सो जीएसटी तो भर ही रहा है, ठीक है, उसके बाद में वो जो है सो एसटीटी और आपको एलटीटी भर रहा है, एलटीसीजी और एसटीसीजी भर रहा है, ठीक है, उसके बाद में बाकी दुनियादारी के टैक्स हैं, जैसे स्टाम्प ड्यूटी, अगर ज़मीन खरीदने जाता है स्टाम्प ड्यूटी भर रहा है, ठीक है, टोल पे जाता है तो रोड टैक्स भर रहा है, वो तो भर ही रहा है, रेलवे पे जाता है तो उसमें भी आपने G S T P S T दुनिया भर के ऐड करके रखे हो, वो तो दे ही रहा है बेचारा। उसके बाद में दस रुपया कहीं कमाता है, उस पर भी तुम, तुम एक काम करो ना, सरकार बोलो पचास परसेंट तुम टैक्सी ले लो या मेरा पूरा पैसा ही छीन लो, मेरे पास रहे ही नहीं कुछ, समझ रहे हो ना। तो ये सब व्यवस्थाएँ जो है सो आप बड़े घराने को सिर्फ पैसा लूटने के मज़ा दे रहे हो, उसको बंद करना पड़ेगा आपको। जो है सो कॉरपोरेट टैक्स को बढ़ाओ, चाहे जैसे मैनेज करना मन मैनेज करो, लेकिन long term capital gain tax और short term capital gain tax को थोड़ा कम करना पड़ेगा आपको। जीएसटी स्लैब में भी छूट देना पड़ेगा आपको, अदरवाइज अगर ऐसा चलता रहा तो ये सिस्टम बिल्कुल ही कोलैप्स हो जाएगा एक समय के बाद में, अब पब्लिक विद्रोह करना शुरू कर देगी। इसलिए विद्रोह करना शुरू कर देगी क्योंकि तुम जो है सो ये अनियमित व्यवस्था हो गई ना कि जो है सो बड़े कारपोरेट घराने को तुम छूट दे रहे हो, जिनके पास मतलब कर अरबों खरबों रुपये उनको और पैसे दे रहे हो, और जो गरीब आदमी है उसको जो है सो पैसे छीन रहे हो। अब तुम यहाँ पे एक तर्क ये भी आएगा कि हम इसलिए कॉरपोरेट टैक्स कम कर रहे हैं क्योंकि विदेशों में पंद्रह परसेंट कॉरपोरेट टैक्स है, ठीक है। तो क्या आपने तीस परसेंट से पच्चीस परसेंट या बाईस परसेंट कॉरपोरेट टैक्स किया तो उसका फ़ायदा क्या आपने ऑब्जर्व किया कि उसका फ़ायदा क्या हुआ? क्या उन्होंने नई इंडस्ट्रीज और खोली? नहीं खोली। जैसे आपने सुना होगा, आप लोग तो खैर उतने नहीं पढ़े हो, जो अच्छे लिखे पढ़े लिखे लोग हैं जो इकोनॉमिक्स की तैयारी करते हैं, आपने सुना होगा स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाया गया।
जिसमें कॉरपोरेट टैक्स को कम किया गया, लेबर लॉ को जो है सो डाउन किया गया, टैक्स उसमें प्रॉफिट होगा उसमें भी आपको कम टैक्स देना पड़ेगा, इनकम टैक्स को भी कम किया गया, बाकी सुविधाओं से युक्त किया गया। कॉरपोरेट लोगों ने क्या किया, वहाँ पे पाँच साल तक अपनी फैक्ट्री चलाई और जब पाँच साल के बाद में जब वो छूट, वो सुविधाएँ ख़त्म हो गई तो वहाँ से उन्होंने उसको शिफ्ट करके कहीं और लेके चले गए। तो ये सब चीज़ों को आपको पकड़ना पड़ेगा ना भाई, हैं कि ये जो है सो लोगों को फ़ायदा देने के लिए बना था, वो फ़ायदा ले लिए, उन्होंने वहाँ से निकल लिए और उसके बाद में जो है सो तो वो पैसा किसका गया अल्टीमेटली, वो हमारा और आपका पैसा गया, क्योंकि हमने टैक्स में वो पैसा भरा था ना। तो इस सब चीज़ों को ध्यान से सुनना समझना पड़ेगा, नहीं तो ऐसे ही जैसा चल रहा है ना वो मामला ले दे के जो है सो ये गर्त में ही घुस रहा है और कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। ये झूठों के दिखावाबाजी वाला बात बंद करके और ये एल टी सी जी और एस टी सी जी को कम करें, ठीक है। और जो छोटे आइटम है G S T F S T, अब बीमा योजना में जी एस टी अठारह परसेंट लगाना है, कहाँ की तुक है भाई? लोग जान बचाने के लिए पैसे भर रहे हैं ऊपर, उसमें भी तुम अठारह परसेंट लोगे, हैं? ये सौ रुपये में अठारह रुपये देना मतलब समझ रहे हो कितनी बड़ी बात हो गई। तो भाई जान का खून चूसने के लिए तुम लोग बैठे हो, है कि तुम लोग फ़ायदा देने के लिए बैठे हो? पब्लिक को थोड़ा सा रियायत दो भाई, खून मत चूसो लोगों का।